हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। तो जैसा कि इकोनॉमिक्स की लेक्चर सीरीज़ हम आगे बढ़ा रहे हैं तो इन्हीं चीज़ों को जानेंगे। आज पहले ये करेंगे कि बीओपी जो हमने प्रीवियस क्लासेस में किया है उससे संबंधित MCQ हमारे द्वारा सॉल्व किए जाएंगे। प्लस आज की जो हमारी डिस्कशन होने वाली है वो EXCHANGE RATE के ऊपर होनी चाहिए, ठीक है। इसके ऊपर, EXCHANGE RATE के ऊपर आज हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। जानेंगे EXCHANGE RATE कितने टाइप्स का होता है। और अभी रिसेंटली अगर आप द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस को फॉलो कर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि प्रीवियसली एक चीज़ न्यूज़ में थी कि श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस, क्या न्यूज़ में था? श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस। तो अभी कुछ कॉन्सेप्ट इसके भी हैं जो श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस की रीज़न बने हैं, तो उनको भी आप लोग जो है वो लिंक करने की कोशिश करना, ठीक है। तो कल वाले लेक्चर में कोई भी प्रॉब्लम थी तो कमेंट सेक्शन में आप बोल सकते हैं। कल जो है वो एक कमेंट आया था जिसमें ये बोला गया था कि सर यूपीएससी की प्रिपरेशन कैसे की जाए, ठीक है। तो उसके लिए भी हम एक लेक्चर जो है वो रिलीज़ करेंगे आने वाले समय में, तो आप उसको जो है वो फॉलो कर सकते हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आज का लेक्चर जो है वो शुरू करते हैं, जो कि बेसिकली किसके ऊपर होने वाला है? EXCHANGE RATE के ऊपर। किसके ऊपर? EXCHANGE RATE के ऊपर। अब इससे पहले ये लेक्चर शुरू करें, एक स्टोरी जो है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। इवन एक लॉ है, ठीक है, क्या है? लॉ है जिसका नाम है ग्रेशम्स लॉ। क्या नेम है इसका? Gresham's law. Gresham law जो है वो ये कहता है कि हमारी economy में जो है इवन शुरुआत के टाइम पे क्या होता है कि दो तरीके की करेंसीज होती है, ठीक है। दो तरीके की क्या होती है? मनीज होती हैं। एक ये बोलता है कौन सी MONEY है? गुड MONEY, और एक है bad money. Clear on this? Gresham's जो है वो एक लॉ दिया गया। ग्रेशम लॉ क्या बोलता है कि MONEY जो है वो दो टाइप्स की होती है। कौन कौन सी? एक है गुड MONEY और दूसरी वाली कौन सी है हमारे पास, which is bad money. Clear on this? अब आगे क्या बोलते हैं इसमें जो है वो और क्या चीज़ों को हम लोग देख सकते हैं। ग्रेशम लॉज के द्वारा जो है वो ये बताया गया था कि लोग जो हैं उनके पास दो तरीके के रिसोर्सेज हैं। पहली जो ये लिखा हुआ है जिसका मीनिंग क्या है, कौन सी MONEY है ये? गुड MONEY. तो ये वो है जिसकी अपनी खुद की वैल्यू जो है वो उसके बराबर है। जैसे मान लो कि ये कोई करेंसी है और इस करेंसी के ऊपर जो वैल्यू लिखी हुई है वो कितनी है? 2000। अब अगर ये करेंसी की वैल्यू 2000 है, ये तो इसकी फेस वैल्यू है। कौन सी वैल्यू है ये? Face value. अब जो जिस कोई भी ऐसी करेंसी जिसकी फेस वैल्यू उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर है, किसके बराबर है? इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर है, तो वो किस में आता है? वो आता है गुड MONEY में।
और कोई भी ऐसी करेंसी जिसकी अपनी खुद की वैल्यू जो है, जो फेस वैल्यू है वो इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर नहीं है, तो वो किस में आता है? बैड MONEY में। Clear on this? Gresham का ये कहना था कि अगर लोगों के पास चॉइस है कि मैं या तो ये MONEY ले सकता हूँ जिसके ऊपर जो वैल्यू लिखी हुई है और उसकी खुद की वैल्यू भी उसके बराबर है, तो मैं ये कोशिश करूँगा कि ये MONEY को जो है मैं प्रिजर्व रखूँ अपने पास। क्या रखूँ? प्रिजर्व रखूँ, सेफ एंड सिक्योर रखूँ। और इस MONEY को जो कि क्या है, also known as bad money, इसको मैं यूज़ करता रहूँ कॉन्टिन्यूसली। इसका सिंपल सा एग्जांपल ये है कि मान लो आप जो है वो इंडिया में किसी शहर में, किसी गांव में, कहीं पे भी रहते हैं, आपके पास जो है वो दो चॉइसेस हैं, एक आपके पास है यूएस डॉलर और एक आपके पास है Indian rupees. Clear on this? आपको ये लगता है कि यूएस डॉलर जो है वो ज़्यादा सस्टेनेबल है, प्लस आने वाले समय में इसकी वैल्यू जो है वो ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकती है, लेकिन आपको ये लग रहा है, ऐसा हुआ नहीं, आपको लग रहा है ये कि इंडियन करेंसी जो है वो इसकी आने वाले समय में वैल्यू जो है वो नीचे जाएगी और ये इतना सस्टेनेबल नहीं है। तो आप सिंपल सी चीज़ जो है वो ये करोगे कि इस जो दो हज़ार रुपये हैं जो कि यूएस डॉलर की फॉर्म में है, इसको आप प्रिजर्व रखोगे अपने पास, ज़्यादा खर्च नहीं करोगे। और जो लोकल करेंसी है जो कि वहाँ पे यूज़ हो रही है और जो आने वाले समय में आपको ये लग रहा है कि ये डेप्रिशिएट कर सकती है और इसकी जो वैल्यू है वो इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर नहीं है, उसको आप कॉन्टिन्यूसली यूज़ करते रहोगे। इस वजह से होगा क्या कि जो बैड MONEY है वो किस में आ जाएगी, वो करेंसी जो है वो सर्कुलेशन में आ जाएगी, और जो अच्छी MONEY है वो सर्कुलेशन में से एक्सक्लूड हो जाएगी। ठीक है, अब इसी चीज़ के चलते जो है वो कुछ क्राइसिस का सामना करने को मिलेगा हमें, और उसी चीज़ को जो है वो ग्रेशम्स ने एक्सप्लेन किया था। और अगर आप इसको स्टडी करोगे श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस को, श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस का रीज़न भी जो है वो यही था सिंपल सा, कि श्रीलंकन MONEY जो है उसको उन्होंने क्या नेम दे दिया था, बैड MONEY, और यूएस डॉलर को उन्होंने नाम दे दिया था विच MONEY, गुड MONEY. अब इस चीज़ के चलते जो है वो यूएस जो है वो क्या हो गया, एक्सक्लूड हो गया उनकी करेंसी से, और कौन सी करेंसी जो है वो ज़्यादा सर्कुलेशन में आनी शुरू हो गई थी, श्रीलंकन रुपीज़। कौन सी? श्रीलंकन रुपीज़। ठीक है, अब इसी चीज़ को जो है वो आप लोग सर्च करना और मुझे बताना कि आपको समझ आया। ग्रेशम्स लॉ एक चीज़ और कहता है, ग्रेशम्स लॉ इवन ये भी समझाता है हमें कि अगर हम अपने देश में करेंसी को चेंज करते हैं तो उस समय लोग इसको रजिस्ट करते हैं। एक समय के लिए सोच के देखिए, मान लीजिए आप किसी ऐसे समय में ज़िंदगी जो है वो व्यतीत कर रहे हैं जिसमें जो है पेपर करेंसी नहीं है, कोई मेटल है यानी कि सिल्वर के या गोल्ड के कॉइन्स हैं जो कि यूज़ किए जा रहे हैं और उनको जो है वो यूज़ किया जाता है रोज़ाना की चीज़ें खरीदने या बेचने में।
अब कल को जो है मान लो कोई व्यक्ति जो है वो ये चीज़ बोले कि आप जो करेंसी यूज़ करें ये सारी जो है वो रिजर्व के तौर पे सरकारी दफ्तरों में जो है वो जमा करवा दो और आपको इसके बदले एक सिंपल सा पेपर मिलेगा जिसके ऊपर उतनी वैल्यू लिखी होगी जितनी वैल्यू पहले हुआ करती थी। मान लो आपके पास कोई पत्थर था जो कि सिल्वर का था और उसकी जो वैल्यू है दो सौ रुपये ऊपर लिखा हुआ था और दो सौ रुपये ही उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू थी। अगर आप उसको पिघला के जो है वो बेच दो फिर भी उसकी वैल्यू थी। अब आज के समय में अगर वो बोलें कि आप वो जो है वो जमा करवा दो और बदले में एक पेपर आपको मिल जाएगा, तो आप इस चीज़ को रेजिस्ट करोगे या इक्वली एक्सेप्ट करोगे? ऑब्वियसली रेजिस्ट करोगे। तो इस चीज़ को भी ग्रेशम्स लॉ जो है वो बहुत अच्छे से समझाता है। ग्रेशम्स लॉ की एप्लीकेशन समझ आई? ये समझ आया ग्रेशम्स लॉ होता क्या है? ग्रेशम्स लॉ एक बार दोबारा से रिवाइज करते हैं। क्या बोला? दो तरीके की MONEY है, पहली कौन सी है? गुड MONEY, दूसरी कौन सी है? Bad MONEY. अब दोनों की डेफिनेशन मैंने समझा दी, जो सस्टेनेबल है आने वाले समय में अच्छी होने वाली है, बैड MONEY जो सस्टेनेबल नहीं है आने वाले समय में इसकी वैल्यू नीचे होने वाली है। ग्रेशम्स लॉ क्या कहता है? जो अच्छी MONEY है उसको लोग प्रिजर्व करेंगे और जो बैड MONEY है उसको लोग सर्कुलेशन में लाएंगे, जिसकी वजह से उसकी सर्कुलेशन इंक्रीज हो जाएगी और वो जो दूसरी MONEY है वो प्रिजर्व होकर ही रह जाएगी। तो ये जो है वो ग्रेशम्स लॉ के द्वारा बोला गया। प्लस एक चीज़ और बोली गई थी, वो क्या बोला गया था कि ग्रेशम्स लॉ ये भी कहता है कि अगर कोई न्यू करेंसी जो है वो इंडिया में आए या किसी भी देश में आए, लोग उसको इनिशियली जो है वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लोग उसको इनिशियली एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ठीक है, इसकी एक और एप्लीकेशन बताता हूँ आपको। आपको हिस्ट्री में जो है वो नाम याद होगा मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक सबको याद होगा। अब इसके समय में भी जो है वो गोल्ड के कॉइन्स होते थे, सिल्वर के कॉइन्स होते थे। ये पहला व्यक्ति था जिसने ये बात सोची थी कि टोकन MONEY क्यों ना इंट्रोड्यूस करते हैं। उस समय जो है अगर इसकी फाइव बिग मिस्टेक्स हिस्ट्री में इसकी पांच बिग मिस्टेक्स बोली जाती हैं और उसमें से एक मिस्टेक इसकी ये भी है कि इसने जो है वो करेंसी लागू करने की कोशिश की थी। उससे पहले जो है वो गोल्ड सिल्वर की करेंसी जो है वो चला करती थी। अब जो नई करेंसी है उसका वेट जो है वो कम है, ठीक है, उसकी अपनी खुद की इंट्रिंसिक वैल्यू जो है वो उसके बराबर नहीं है जो पहले हुआ करती थी। इस वजह से लोगों ने रेजिस्ट करना शुरू कर दिया और इसी वजह से इसके देश में मोहम्मद बिन तुगलक के उस समय जो इंडिया हुआ करता था, ठीक है, उसकी उस समय इंडिया हुआ करता था, मेरा मीनिंग है कि उसकी जो जो ग्राफिकल बाउंड्रीज हैं वो कुछ भी हो सकती है उस समय। तो लोगों ने जो है वो इस चीज़ को रेजिस्ट किया था और उसी चीज़ के चलते इकोनॉमिक क्राइसिस जो है वो आए थे। श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस समझ आए, ये जो मोहम्मद बिन तुगलक के केस में क्राइसिस है वो भी समझ आए। प्लस यूएसएसआर में भी एक बार क्राइसिस आए थे जो कि इससे संबंधित ही थे, जिसमें ग्रेशम्स लॉ ही एप्लीकेबल है। उम्मीद करते हैं कि ग्रेशम्स लॉ आपको समझ आया होगा। ठीक है, आज का जो लेक्चर है हमारा, तो उस केस में भी इसकी कुछ एप्लीकेशन जो है वो यूज़ की जाएगी, तो उसको भी हम लोग जो है वो डिस्कस कर लेंगे।
ठीक है, यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है एक चीज़ और आप लोगों को करवानी है, फिर कल वाले MCQ एक बार सॉल्व करते हैं जो हमने लेक्चर किया था, प्लस ये भी है, फिर आज वाला लेक्चर जो है इसमें भी कुछ चीज़ें हैं जो हमने डिस्कस करनी है जो कि काफ़ी सिग्निफिकेंट है exam के प्रोस्पेक्टिव से, और यूपीएससी ने इससे संबंधित क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा पूछे हैं प्रीवियस सालों में। ठीक है, सबसे पहले ये जानते हैं कि सर EXCHANGE RATE क्या होता है। EXCHANGE RATE क्या होता है? EXCHANGE RATE जो है वो बेसिकली क्या होता है कि हमें अपनी करेंसी की कितनी वैल्यू देनी पड़ती है फॉरेन की कोई करेंसी लेने के लिए। कल हमने देखा था कन्वर्टेबिलिटी, कन्वर्टेबिलिटी इजीनेस को दर्शाता है। EXCHANGE RATE जो है वो ये दर्शाता है कि हमारी करेंसी की जो वैल्यू है वो एक्चुअल में वैल्यू कितनी है, हमें कितनी पैसे जो है वो देने होंगे अपनी डोमेस्टिक करेंसी के कि फॉरेन की एक करेंसी जो है वो हमारे हाथ में आ जाए। ठीक है, अब उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए EXCHANGE RATE की डेफिनेशन है। EXCHANGE RATE की डेफिनेशन क्लियर होगी आप लोगों को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि सर EXCHANGE RATE जो है वो कितने टाइप्स का होता है, तो इसका सिंपल सा आंसर है कि EXCHANGE RATE जो है वो बेसिकली थ्री टाइप्स का होता है। कितने टाइप्स का? थ्री टाइप्स का। पहला जो होता है उसको बोलते हैं फिक्स्ड EXCHANGE RATE। ठीक है, क्लियर ऑन दिस। पहला कौन सा होता है? फिक्स्ड EXCHANGE RATE। सेकंड होता है फ्लोटिंग EXCHANGE RATE। कौन सा EXCHANGE RATE? Floating EXCHANGE RATE। और थर्ड जो है वो कौन सा होता है? मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE। कौन सा होता है? मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE। ठीक है, अब पहला वाला जो है वो ये समझते हैं कि सर मिक्स्ड फ्लोटिंग और मैनेज फ्लोटिंग जो है वो इनमें तीनों में क्या डिफरेंस है और इनके क्या क्या एप्लीकेशंस हैं। Clear on this? पहली जो हमारी डिस्कशन होगी वो फिक्स्ड EXCHANGE RATE के ऊपर होगी। फिक्स्ड EXCHANGE RATE क्या होता है? ये एक ऐसा EXCHANGE RATE है जिसमें हमारी जो डोमेस्टिक जो करेंसी है वो उसके बदले हमारे हमें जो फॉरेन करेंसी मिलने वाली है वो फिक्स रहती है, और वो जो है वो किसी रिजर्व के बेसिस पे फिक्स की जाएगी, गोल्ड के बेसिस पे की जाती है मोस्ट ऑफ द केसेस में। ठीक है, यानी कि अपनी जो खुद की करेंसी है उसको फिक्स कर लेना अपनी जो खुद की करेंसी है उसको एक फिक्स्ड अमाउंट में जो है वो कर लेना और उसको मान लेना कि यही जो है वो EXCHANGE RATE है। और ये जो डिसाइड है किसके द्वारा किया जाएगा, ये उस देश के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाएगा। यानी गवर्नमेंट तो डिसाइड कर लेगी, लेकिन उसको जो फिक्स रखने का कार्य है वो कौन करेगा, आरबीआई करेगी। तो फिक्स्ड EXCHANGE RATE में समझ आया, फिक्स EXCHANGE RATE में क्या होगा, EXCHANGE RATE को फिक्स किया जाता है कि अगर आज seventy rupees is equals to one US dollar है तो कल भी इतना ही होगा, एक महीने बाद भी इतना ही होगा, एक साल बाद भी इतना ही होगा। ये समझ आया? और ये डिसाइड कब किया गया था, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस। इस कॉन्फ्रेंस में ये डिसाइड कर लिया गया था कि फिक्स्ड EXCHANGE RATE को फॉलो करना है। अब फिक्स्ड EXCHANGE RATE को अगर फॉलो किया जाएगा तो उस केस में क्या होगा कि हमने अपनी करेंसी को फिक्स रखना है, लेकिन अगर मान लो मार्केट में हमारी करेंसी जो है वो लो चल रही है, एक्चुअल में जो करेंसी है, लेकिन हमने तो फिक्स कर रखा है कि सेवेंटी रुपीज़ पे है, लेकिन एक्चुअल में अगर हम फॉरेन मार्केट में देखते हैं तो हमारी करेंसी की जो एक्चुअल वैल्यू है वो मान लो अस्सी रुपये के बराबर है, यानी करेंसी हमारी बहुत लो चल रही है, लेकिन हमने उसको हायर लेवल पे फिक्स किया हुआ है। तो यदि हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व्स हैं, हमारे पास रिजर्व्स अच्छे खासे हैं, तो उस समय हम उस रिजर्व को जो है वो मार्केट में रिलीज़ कर देंगे और अपनी करेंसी को फिक्स रखेंगे। अब आपको एक चीज़ समझ आई होगी, आपको ये समझ आया होगा कि अगर हमने अपनी करेंसी को सेवेंटी रुपीज़ पे रखना है तो इस, और हमारी करेंसी जो है वो एक्चुअल में नाइन्टी पे चल रही है, तो अगर हमने कोई भी परचेजिंग करनी है तो उसके लिए सेवन ट्वेंटी रुपीज़ का जो गैप है, नाइन्टी और सेवेंटी में जो गैप है वो कितना है, ट्वेंटी रुपीज़ का। वो जो गैप है हमें खुद ही बियर करना होगा, उसका जो खर्चा है वो उस देश की सरकार को बियर करना होगा। अब अगर मान लो फिक्स्ड EXCHANGE RATE चल रहा है, और सिंपल एग्जांपल बताता हूँ आपको, मान लो फिक्स्ड EXCHANGE RATE चल रहा है और आप इंडिया में उस समय रहते हो, अब आपने फ़ॉरेन से जो है वो मान लो कोई बस मंगानी है या कार मंगवानी है, कुछ भी मंगवाना है, ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। अब आप जो है उसी फिक्स्ड EXCHANGE RATE पे मंगवाओगे जो चल रहा है, जो शो कर रहा है, ठीक है, और जिस देश से मंगवाना है वो जो है वो फिक्स्ड EXCHANGE RATE को फॉलो नहीं करता, उसके द्वारा जो है वो फिक्स्ड EXCHANGE RATE को फॉलो नहीं किया जाता। अब उस केस में क्या होगा, जो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट है जिसने ये फिक्स कर रखा है, तो वो उस खर्चे को बियर करेगी, और जिस खर्चे पे जो है वो फिक्स EXCHANGE RATE कर रखा है उसी खर्चे पे आप मंगवाओगे। मान लो अगर सत्तर रुपये is equals to one dollar है, वो आप उस आपने जो है वो उस चीज़ के बदौलत जो है वो कोई चीज़ मंगवाई और एक्चुअल में मार्केट में जो EXCHANGE RATE है वो नाइन्टी रुपीज़ का चल रहा है, तो वो जो बीस रुपये का एड ऑन हुआ वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को वो करना होगा, बियर करना होगा, ठीक है। तो इस केस में डिसएडवांटेज जो है वो कुछ इस तरीके से रहती है, यानी कि मार्केट में जो चीज़ें चल रही हैं वो एक्चुअल में वैसी नहीं है जो फिक्स कर रखी हैं, उन चीज़ों को फिक्स करने के लिए जो है वो गवर्नमेंट को ये खर्चा बियर करना पड़ता है। अब इस चीज़ के चलते जो है वो काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं।
इस चीज़ के चलते ये प्रॉब्लम आती है कि सर अगर economy में inflation आ गई तो उस केस में क्या होगा, ठीक है। अगर economy में कोई और प्रॉब्लम चल रही है तो उस केस में तो गवर्नमेंट के ऊपर पहले ही खर्चा बहुत है और ऊपर से ये चीज़ें भी करनी होंगी। फिक्स्ड EXCHANGE RATE जो है वो अच्छा है, लेकिन उन देशों के लिए जो कि एक क्लोज्ड economy है, जिनका बाहर वाले देशों से कोई लेना देना इतना नहीं है, वो जो है वो ज़्यादा व्यापार भी नहीं करते और ना ही वहाँ से एक्सपोर्ट आते हैं और ना ही इम्पोर्ट जाते हैं। तो उस केस में कुछ हद तक देखें तो फिक्स्ड EXCHANGE RATE अच्छा भी है। दूसरी चीज़ ये भी है कि अगर फिक्स्ड EXCHANGE RATE है तो इसका मतलब economy में स्टेबिलिटी कुछ हद तक होगी। जो फ्लक्चुएशंस देखने को मिलते हैं EXCHANGE RATE में और उसी की बदौलत जो है वो बीओपी में चेंजेस देखने को मिलते हैं, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में, उसमें भी कोई चेंजेस नहीं आएगी। तो फिक्स्ड EXCHANGE RATE जो है वो इस तरीके से अच्छा हो जाता है। ब्रेटन वुड में ये डिसाइड किया गया था कि फिक्स्ड EXCHANGE RATE को ही हम लोग फॉलो करेंगे, क्लियर ऑन दिस। लेकिन समय के साथ ये होता है कि ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में जो डिसाइड किया होता है वो एक्चुअल में एप्लीकेबल नहीं हो पाता रियलिस्टिक एग्जाम्पल में। इसी वजह से 1971 के आसपास यूएस में निक्सन जो है, निक्सन क्राइसिस का सामना करने को मिलता है, जिसमें ये समझ आता है कि जो फिक्स्ड EXCHANGE RATE है वो कि अच्छा सोल्यूशन नहीं है चीज़ों को फॉलो करने के लिए, और उसी से लोग जो है वो शिफ्ट कर जाते हैं किस पे, फ्लोटिंग EXCHANGE RATE पे, ठीक है। इसमें EXCHANGE RATE कौन फिक्स कर रहा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या उस देश की सरकार फिक्स कर रही है, और उसको मेंटेन करने की कोशिश कौन करेगा, सेंट्रल बैंक जो भी वहाँ का होगा वो करेगा, ठीक है। तो इस केस में आपको ये क्लैरिटी जो है वो हो गई होगी कि सर फिक्स्ड EXCHANGE RATE में जो है वो चीज़ें कैसे मैनेज की जाती हैं और कैसे होती हैं एक्चुअल में, ठीक है। अब नेक्स्ट जिसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है मैनेज फ्लोटिंग। और मैनेज फ्लोटिंग जो है वो बाद में होगा, पहले फ्लोटिंग अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। अब मुझे एक सिंपल सी बात बताइए, ठीक है, सिंपल सी आपने एक डेफिनेशन बतानी है मुझे, लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है? लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है, सिंपल सा, कि यहाँ पे जो है वो क्या चीज़ है, मान लो यहाँ पे जो है वो कंजम्पशन को लिखा जा रहा है, क्वांटिटी को लिखा जा रहा है, और यहाँ पे जो है वो किसको लिखा जा रहा है, प्राइस को लिखा जा रहा है। Clear on this? अगर प्राइस ज़्यादा है, यानी कि मान लो अगर टेन रुपीज़ का प्राइस है तो लोगों के द्वारा उसकी जो कंजम्पशन की जा रही है वो वन की जा रही है। प्राइस नाइन पे आया, लोगों ने कंजम्पशन इंक्रीज़ कर दी, टू पे आ गई। प्राइस एट पे आ गया, कंजम्पशन इंक्रीज़ करके थ्री पे आ गई। प्राइस सेवन पे आ गया, कंजम्पशन इंक्रीज़ करके फोर पे आ गई। प्राइस सिक्स पे आ गया और कंजम्पशन इंक्रीज़ करके फाइव पे आ गई। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम क्लियर है? अब अगर इनके सबके टेंजेंट पॉइंट्स को मैं मिला दूंगा तो मेरे पास कुछ ऐसा ग्राफ बन जाएगा, और इसी को कौन सी कर्व बोलते हैं, डिमांड कर्व बोलते हैं इसको।
Clear on this? तो डिमांड कर्व जो है वो कुछ इस तरीके की होती है। अब एक चीज़ बताइए, अगर हम फॉरेन मार्केट के केस में देखें तो यहाँ पे जो डिमांड कर्व है वो फॉरेन के केस में जो है ये हम लोग बोल सकते हैं कि वो इम्पोर्ट कर्व होगी। इम्पोर्ट एक्चुअल में क्या है? इम्पोर्ट एक्चुअल में वो चीज़ें हैं जो हमने फॉरेन देशों से मंगवाई, तो क्या एक्चुअल में वो डिमांड है? ऑब्वियसली है, ठीक है। तो क्या हम ये चीज़ बोल सकते हैं कि अगर जो है यहाँ पे हम क्या मेजर कर रहे हैं, यहाँ पे हम खुद की करेंसी जो है वो मेजर की जा रही है हमारे द्वारा, और यहाँ पे जो है वो फॉरेन करेंसी है, और अगर फॉरेन करेंसी हाई चल रही है तो हम इतना इम्पोर्ट करेंगे, और जैसे जैसे इसमें जो है वो चीज़ें अलग अलग देखी जाएंगी वैसे वैसे ये इंक्रीज़ और डिक्रीज़ होता रहेगा। और अगर इसके मैं सभी टेंजेंट पॉइंट्स को मिला दूंगा तो ग्राफ कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ये हो गए इंपोर्ट्स। Clear on this? जैसे कि ये डिमांड कर्व है, डिमांड कर्व का सिंपल सा लॉजिक बताया, वैसे ही कौन सी कर्व है? इंपोर्ट वाली कर्व है। और सिमिलरली डिमांड के साथ एक लॉ होता है जिसको बोलते हैं सप्लाई कर्व, और सप्लाई कर्व का आपको पता होगा कि कुछ इस तरीके से होता है, एस, यानी कि ये नेगेटिवली स्लोप्ड है और वो कौन सी है? पॉजिटिवली स्लोप्ड है। तो उसी तरीके से जो एक्सपोर्ट कर्व होगी, एक्सपोर्ट एक्चुअल में सप्लाई ही तो है, हमने जो फॉरेन देशों को भेजा वो सप्लाई है, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो एक्सपोर्ट वाली जो कर्व है वो भी ऊपर को जाएगी। Clear on this? अब इस कॉन्सेप्ट में कोई प्रॉब्लम? ठीक है। अब एक चीज़ और समझो ध्यान से, एक्चुअल में क्या हो रहा है कि ये मान लो फॉरेन एक्सचेंज की कोई मार्केट का ग्राफ है, और हमारे जो इम्पोर्ट कर्व है वो ऐसे है। कौन सी कर्व है ये? इम्पोर्ट। और हमारी जो एक्सपोर्ट कर्व है वो ऐसे है। कौन सी कर्व है ये? एक्सपोर्ट। जहाँ पे इन दोनों का क्रॉस बनता है वहाँ पे जो, जहाँ पे जो है सप्लाई जो है वो किसके बराबर आ जाएगी? डिमांड के बराबर आ जाएगी। जहाँ पे इन दोनों का क्या बनेगा? क्रॉस बनेगा। उसी क्रॉस सेक्शन पे जो रेट सामने लिखा होगा तो उसी रेट के ऊपर जो है वो हमारा फॉरेन EXCHANGE RATE जो है वो डिसाइड होगा। इसको बोलते हैं फ्लोटिंग EXCHANGE RATE. यानी कि फ्लोटिंग EXCHANGE RATE कौन सा होता है? जिसमें जो मार्केट की डिमांड और सप्लाई फोर्सेज हैं ये डिसाइड करती हैं कि हमारा जो EXCHANGE RATE है वो क्या रहेगा। कौन डिसाइड करेगा इस केस में? पहले वाले केस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, कॉन्फ्रेंस देख लिया, 1975 में जो क्राइसिस आई वो भी देख लिया, उसको जो है वो साइड में रख दिया गया। अब, अब कौन सा सिस्टम आ गया? अब आ गया सिस्टम ये वाला floating EXCHANGE RATE। Floating EXCHANGE RATE की डायग्राम के थ्रू मैंने बता दिया आपको। अब आप एक चीज़ और सोचिए ध्यान से, इसी चीज़ को और एनालिसिस करिए। अब इस चीज़ में जो है वो एक चीज़ सिग्निफिकेंट हो जाती है कि सर इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट, क्या हो जाता है? इंपोर्ट और एक्सपोर्ट। और इकोनॉमीज अगर बहुत ज़्यादा ओपन economy है तो उस केस में जो है वो अच्छा होगा, ठीक है। और आप हम इस चीज़ को देख सकते हैं कि सर इंपोर्ट और जो एक्सपोर्ट है वही चीज़ है जो हमारा EXCHANGE RATE डिसाइड कर रही है। यदि हमारे देश का जो है वो मान लो इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है तो हमारे देश की जो करेंसी है वो क्या हो जाएगी, वो वीक होनी शुरू हो जाएगी। और अगर हमारा एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा है, यानी कि हम फॉरेन वाले देशों को बहुत ज़्यादा सामान भेजते हैं, तो उस केस में हमारी करेंसी जो है वो स्ट्रांग होनी शुरू हो जाएगी। ये आपको समझ आया? इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग पूछिए, ठीक है, कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। अब एक चीज़ और समझिए कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बेसिस पे ये चीज़ें चल रही हैं, यानी कि हमारा जो EXCHANGE RATE डिसाइड किया जाएगा वो फ्लोटिंग EXCHANGE RATE के केस में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे डिपेंडेंट है। और इसी चीज़ के चलते जो है वो मार्केट में फ्लक्चुएशन आने की वजह से हमारा जो EXCHANGE RATE है इसमें भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस आएंगी, और अगर इसमें फ्लक्चुएशंस आएंगी तो उसकी वजह से जो है मार्केट जो है वो अनस्टेबल हो जाएगी, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम क्लियर? अब नेक्स्ट आ गया manage floating, manage floating EXCHANGE RATE. Manage floating EXCHANGE RATE के केस में क्या होगा, एक रेंज जो है वो डिसाइड कर दी जाएगी। जैसे कि मान लो 70 प्लस माइनस 10। अब क्या किया हमने, एक, एक रेंज डिसाइड कर दी। अब 70 माइनस 10 करते हैं तो कितना आ जाता है हमारे पास, 60। 70 प्लस 10 करते हैं तो कितना आ जाता है हमारे पास, 80। यानी कि हमारा जो EXCHANGE RATE है उसकी एक रेंज है। इस केस में क्या होगा कि अगर तो हमारा EXCHANGE RATE उस रेंज के, के बीच में कहीं घूम रहा है तो फिर हम कोई इंटरवेंशन जो है वो नहीं करेंगे, हमारे द्वारा कोई भी इंटरवेंशन नहीं की जाएगी। मान लो अगर हमारा EXCHANGE RATE जो है वो 60 के नीचे आया या फिर हमारा EXCHANGE RATE जो है वो 80 के ऊपर गया, तो उस समय जो है वो आरबीआई या उस देश का सेंट्रल बैंक जो है वो इंटरवेंशन कर देगा और दोबारा उसको उसी रेंज में लेके आने की कोशिश करेगा। यानी कि अगर 60 से 80 की रेंज में है तो ये हमारी economy के लिए हेल्दी है। अगर मान लो 60 से नीचे गया, इसका एक्चुअल में मीनिंग क्या बना, ठीक है। अभी मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको फ्लोटिंग EXCHANGE RATE जो है वो क्लियर हो गया होगा और ये कैसे डिसाइड किया जाता है। अब हमारी जो डिस्कशन है वो ज़्यादातर किसके ऊपर रहेगी, मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE के ऊपर रहेगी। मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE क्या होता है, जिसमें fixed EXCHANGE RATE plus floating EXCHANGE RATE, जो इन दोनों का मिक्सचर है उसको बोलते हैं मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE. इसमें कोई प्रॉब्लम? ये क्लियर हो गया होगा आपको, क्लियर ऑन दिस। अब मान लो हमारा जो EXCHANGE RATE है वो 60 से नीचे आया, पहला केस, केस वन।
और दूसरा केस जो है हमारा EXCHANGE RATE जो है वो 80 के भी ऊपर चला गया, ये है केस नंबर सेकंड। अब दोनों केसेस में जानते हैं कि सरकार के द्वारा जो है वो या आरबीआई के द्वारा, सेंट्रल बैंक के द्वारा जो है वो क्या किया जाएगा। मान लो 60 से नीचे आया, इसका एक्चुअल में मीनिंग क्या हुआ कि हमें अब रुपीज़ मान लो 50 जो है वो देने पड़ते हैं और उसके बदले हम कितना ले सकते हैं, वन डॉलर जो है वो हमें मिलता है। कितना मिलता है, वन डॉलर। और दूसरे केस में जो है मान लो अब नाइन्टी रुपीज़ देने पड़ते हैं और हमें कितना मिलता है, one dollar. Clear on this. अब मैनेज फ्लोटिंग के केस में जो है मार्केट की फोर्सेस भी कुछ हद तक काम करती हैं उसको जो है वो दोबारा बैलेंस करने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लो ये 50 पे चल रहा है, उस केस में क्या होगा, यानी कि हमें पचास रुपये ही पे करने हैं आप एक डॉलर का कोई सामान मंगवाने के लिए, लेकिन पिछले महीने जो है वो हमें सत्तर रुपये पे करने पड़ते थे एक डॉलर का सामान मंगवाने के लिए। अब हमें जो पैसे पे करने हैं वो कम हो गए, और अगर ये पैसे कम हो गए तो हमारा क्या ज़्यादा हो जाएगा, हमारा क्या ज़्यादा हो जाएगा, हमारा इम्पोर्ट ज़्यादा हो जाएगा, हम चीज़ें ज़्यादा मंगवानी शुरू कर देंगे। अपने आप की एग्जांपल लेके देखिए, अगर आपको पता लगे कि कल जो है वो सेवेंटी रुपीज़ था, अगर सेवेंटी रुपीज़ आप खर्च करोगे तब जाके एक डॉलर की आप कोई भी आइटम जो है वो मंगवा सकते हो। आज की डेट में वो चालीस पे आ गया, मतलब ऑलमोस्ट हाफ हो गया। तो आप अपना इम्पोर्ट जो है वो ज़्यादा करोगे, कम करोगे, ज़्यादा करोगे। अब अगर आपने वो ज़्यादा किया है तो यानी कि हमें इंडियन को जो है वो फॉरेन करेंसी की डिमांड ज़्यादा होगी, क्योंकि हम डॉलर्स में उस चीज़ को परचेज़ करेंगे। इस चीज़ के चलते जो है ये स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाएगा फिर से, और इसके मुकाबले जो है ये वीक होना शुरू हो जाएगा। अगर मान लो ऐसा नहीं हो रहा, अगर ऐसा नहीं हो रहा और कॉन्टिन्यूसली जो है वो पचास पे ही बैठा है, तो आरबीआई क्या करेगा, सेंट्रल बैंक क्या करेगा कि मार्केट में एक फेक या नकली डिमांड क्रिएट कर देगा कि इस चीज़ की, किस चीज़ की डिमांड क्रिएट कर देगा, यूएस डॉलर की। अब अगर ये डिमांड क्रिएट हो जाएगी तो उस चीज़ के चलते क्या होगा, यूएस की करेंसी जो है वो स्ट्रांग होनी शुरू हो जाएगी और दोबारा से जो है ये कि-, किस रेंज में चला जाएगा, sixty is equals to one dollar की रेंज में चला जाएगा। Clear on this. दूसरे केस में, दूसरे केस में ninety rupees is equal to one US dollar. इसका मीनिंग क्या हुआ, इसका मीनिंग ये हुआ कि हमें नब्बे रुपये देने पड़ते हैं एक यूएस डॉलर लेने की वजह से। Clear on this. इसका मीनिंग ये हुआ कि यूएस जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसका मीनिंग ये हुआ कि यूएस की जो करेंसी है उसकी जो मार्केट में फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में डिमांड है वो ज़्यादा है। अब अगर मान लो आरबीआई के पास जो रिजर्व पड़ा और वो उस रिजर्व को रिलीज़ करना शुरू कर दे मार्केट में, अब अगर वो रिजर्व रिलीज़ होगा तो जो डिमांड है उसकी सप्लाई भी तो इंक्रीज होगी ना यूएस डॉलर की, जो किसके द्वारा की गई है, आरबीआई के द्वारा की गई है। अब अगर वो सप्लाई इंक्रीज हो रही है तो उस चीज़ के चलते ये दोबारा से कहाँ पे आ जाएगा, उसी रेंज में आ जाएगा।
ये चीज़ क्लियर हुई आपको? मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE में क्या किया जाएगा? पहले केस में कम हुआ था, कम हुआ था इसका मीनिंग क्या हुआ कि यूएस जो है वो फॉरेन करेंसी वीक है। अगर फॉरेन करेंसी वीक है तो आप मान लो खुद मार्केट में जाके उस चीज़ की डिमांड क्रिएट कर दो और वो दोबारा से उस रेंज में आ जाए। और अगर मान लो स्ट्रॉन्ग चल रही है तो उसकी सप्लाई इंक्रीज कर दो तो वो फिर दोबारा से उसी रेंज में आ जाएगा। तो इस तरीके से मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE में चीज़ें जो हैं वो इस तरीके से की जाती हैं। ठीक है, होप सो आपको ये क्लियर हो गया होगा कि fixed EXCHANGE RATE, floating EXCHANGE RATE और मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE में क्या डिफरेंस होता है। ठीक है, इंडिया जो है वो किसको फॉलो करता है? वो मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE को फॉलो करता है। यूएस फ्लोटिंग EXCHANGE RATE को फॉलो करता है। China manage floating EXCHANGE RATE को फॉलो करता है। कनाडा फ्लोटिंग EXCHANGE RATE को फॉलो करता है। फिक्स्ड EXCHANGE RATE को फॉलो करने वाले कंट्रीज वो भी जो है वो कैसे होंगे? आइसोलेटेड से होंगे। ईरान हो सकता है, नॉर्थ कोरिया हो सकता है, ठीक है, जो फिक्स्ड EXCHANGE RATE को फॉलो करते होंगे। क्लियर ऑन दिस? तो अभी जो है होप सो आपको ये क्लियर हो गया होगा कि फॉरेन करेंसी और जो है वो डोमेस्टिक करेंसी में कैसे चीज़ें होती हैं। ठीक है, अब आपको ये भी क्लियर हो गया होगा कि EXCHANGE RATE जो है वो कितने टाइप्स का होता है। तीन टाइप्स का होता है। पहला कौन सा होता है? Fixed EXCHANGE RATE, floating EXCHANGE RATE, manage floating EXCHANGE RATE. Sri Lankan crisis में जो प्रॉब्लम आई थी वो ये आई थी कि जैसे मान लो आप एक श्रीलंकन सिटीज़न हो, आप क्या हो, एक श्रीलंकन सिटीज़न हो। अब आपके पास दो चॉइसेस हैं। कितनी चॉइसेस हैं? दो। पहली कौन सी है? गुड MONEY, और सेकंड वाली जो है वो कौन सी है? बैड MONEY की। Clear on this? मान लो बैड MONEY जो है वो कौन सी है? श्रीलंकन रुपीस, और गुड MONEY जो है वो कौन सी है? यूएस डॉलर। अब एज अ श्रीलंकन सिटीज़न आप क्या चीज़ सोचोगे कि श्रीलंका की जो करेंसी है वो हो सकता है आने वाले समय में जो है वो डेप्रिशिएट हो जाए, तो इसको स्टोर करने का कोई ज़्यादा फ़ायदा है नहीं। आप किस चीज़ को ज़्यादा स्टोर करोगे? आप यूएस डॉलर को ज़्यादा स्टोर करोगे। ठीक है, इसकी जो है मार्केट की economy में जो सर्कुलेशन है वो कम हो जाएगी और इसकी सर्कुलेशन जो है वो ज़्यादा होनी शुरू हो जाएगी। अब अगर इसकी सर्कुलेशन ज़्यादा होगी तो उससे जो है क्राइसिस कैसे आ सकते हैं? ग्रेशम्स लॉ आप हमने स्टडी की है, ग्रेशम्स लॉ, ठीक है, लोग इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो इस तरीके की चीज़ें हैं जो यूएस श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस में देखने को मिली। ठीक है, अब आपको ये क्लियर हो गया होगा सारा। ठीक है, अब एक चीज़ करते हैं कि जो हमने कल बीओपी का जाना था उसके एमसीक्यूज जो है हम सॉल्व करने शुरू कर देते हैं ताकि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जो है हमें हो जाए। उसके बाद जो EXCHANGE RATE की चीज़ें हैं इनको भी प्रॉपर जो है वो फॉर्मल वे में देखेंगे। अभी तक जो मैंने आपको समझा दिया इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। पहला MCQ, MCQ number one, what does a trade surplus. ठीक है, सरप्लस का मीनिंग क्या होता है? balance of payment इंडिकेट्स। ठीक है, अगर मान लो सरप्लस चल रहा है तो balance of payment जो है वो क्या इंडिकेट करेगा? पहला है export is greater than import, दूसरा है import is greater than export, और गवर्नमेंट रेवेन्यू एक्सीड, ये तो हो ही नहीं सकता, रेवेन्यू है तो फॉरेन मार्केट से लिंक्ड है वो तो। The value of goods and services produced within an economy border, ये भी नहीं हो सकता। तो ये दोनों ऑप्शन जो हैं ये तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए। अब हमारे पास दो चीज़ें बची। सरप्लस के केस में मैंने बताया था आपको एक्सपोर्ट ज़्यादा होते हैं और इम्पोर्ट्स कम होते हैं, तो इसका आंसर हो गया option A is the right answer. Second, second case में इन्होंने बोला है कि करंट अकाउंट जो है उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, balance of payment में क्या क्या रिप्रेजेंट करता है। Only the export and imports of visibles, सिर्फ विजिबल्स होते हैं? नहीं, विजिबल्स नहीं, इनविजिबल्स भी होते हैं। Only the export and import of services, ये भी नहीं होता। Both export and import of goods visibles and services and income invisibles. ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो गया? Option C is the right answer. Only the export and imports of income, तो ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन सी हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ गया कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी जो है उसका मीनिंग क्या होता है। क्या मीनिंग होता है उसका? सिंपल सा मीनिंग होता है जिस इजीनेस से हम अगर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं हमारी डोमेस्टिक करेंसी को इंटरनेशनल करेंसी में जो है वो चेंज कर सकते हैं। The ability to convert domestic currency into international goods, गलत है, अगर यहाँ पे करेंसी होता फिर ये सही बन जाता, तो इस वजह से इसकी चीज़ के चलते जो है वो ये रॉन्ग हो गया। The ability to convert domestic financial asset into international financial asset and vice versa, the ability to freely exchange domestic international currencies, तो इसका आंसर भी क्या हो गया? ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, अब नेक्स्ट MCQ, नेक्स्ट है primary objective of S S Tarapore committee. ये इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, कब इस्टेब्लिश की थी? 1997 में। मेजर ऑब्जेक्टिव क्या था इसके बारे में क्वेश्चन है, देखते हैं मेजर ऑब्जेक्टिव क्या था। International trade and economic cooperation नहीं था, to examine India's expenditure and various forms of नहीं था, to explain effect of fiscal deficit भी नहीं था, इसमें लेना देना कुछ। To examine the effect of capital account convertibility on the various, हाँ, तो इसका आंसर क्या आ गया? Option D is the right answer.
ठीक है, तो ये MCQs जो है वो आपको रिवाइज करवाने के लिए थे, जो हमने कल कॉन्सेप्ट जाना था, तो ये आपको होप सो क्लियर जो है वो हो गए होंगे। अब ये जानते हैं कि EXCHANGE RATE क्या होता है। पहला कौन सा था? Fixed EXCHANGE RATE. Fixed EXCHANGE RATE जो है वो एक ऐसा सिस्टम है जिसमें बेसिकली क्या होता है, एक मॉनेटरी रेजीम जो है गवर्नमेंट और सेंट्रल बैंक, ठीक है, कौन कौन, सरकार और सेंट्रल बैंक जो हमारी ऑफिशियल करेंसी है अनदर करेंसी के कंटेक्स्ट में गोल्ड के प्राइसेस के अकॉर्डिंगली जो है वो उसको फिक्स कर लेते हैं। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव जो है, जो फिक्स्ड EXCHANGE RATE फॉलो किया जाता है वो ये होता है कि within a narrow band of उसको रखना, अपनी करेंसी को रखना, ताकि हमारी करेंसी जो है उसमें ज़्यादा फ्लक्चुएशन ना आए। क्लोज economy के केस में ये कामयाब है। इंडिया के केस में जो है 1991 से पहले अगर देखें तो फिक्स्ड EXCHANGE RATE को फॉलो किया जाता था। उसके बाद हमने एलपीजी रिफॉर्म्स लेके आए थे जिसमें अपनी economy को ओपन अप कर दिया था, और उस economy को ओपन अप अगर करना है तो बाकी देशों से हमारा व्यापार इंक्रीज हो जाएगा और उस चीज़ में जो है वो फिक्स्ड EXCHANGE RATE को फॉलो करना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि उसमें सारा खर्चा सरकार को बियर करना होगा। तो इस चीज़ के चलते जो है हमने उसको जो है वो कम कर दिया था। नेक्स्ट आ गया floating EXCHANGE RATE. Floating EXCHANGE RATE के केस में क्या होता है, एक फ्लेक्सिबल EXCHANGE RATE फॉलो किया जाता है और करेंसी की जो वैल्यू है वो डिमांड और सप्लाई इन दोनों का जहाँ पे क्रॉस सेक्शन होता है तो वहाँ पे इक्विलिब्रियम जो है वो बनेगा और उससे जो है वो ये डिफाइन किया जाता है कि हमारा EXCHANGE RATE जो है वो क्या रहने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट आ गया मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE. ये भी हमने देख लिया था कि manage floating EXCHANGE RATE actual में मिक्सचर है इसका, फिक्स्ड और फ्लोटिंग का, और इस केस में एक रेंज डिफाइन की जाती है। इंडिया और चाइना जो है वो इन चीज़ों को ही फॉलो करता है। ठीक है, तो होप सो आज का लेक्चर जो है वो आपको क्लियर हो गया होगा। इस लेक्चर में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बताइए, हम कोशिश करेंगे कि उस चीज़ को हम बता पाएँ। ठीक है, बाकी आज आपने क्या-क्या सीखा है और क्या-क्या रिवाइज करना है घर से वो देखिए। आपने ये सर्च करना है श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस आई क्यों, जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट करवाया है इस चीज़ को यूज़ कीजिए और ये समझने की कोशिश कीजिए कि श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस क्यों आए थे। दूसरी चीज़ आपने ये सर्च करनी है कि ग्रेशम्स लॉ क्या होता है। ठीक है, ग्रेशम्स लॉ हो गया। उसके बाद आप ये भी सर्च कीजिए कि, अ, fixed EXCHANGE RATE, flexible EXCHANGE RATE और मैनेज फ्लोटिंग EXCHANGE RATE, ये तीनों EXCHANGE RATE की एग्जांपल देख लीजिए और उससे संबंधित जो देश है उनको देख लीजिए। आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है। Thank you.